मीशो पर अपने ओर्डर कैसे पैक और प्रोसेस करें, पर बनाए गए इस विडियो में आपका स्वागत है. मीशो पर ओर्डर मिलना शुरू हो जाए. इसके लिए यह सलाह दी जाती है कि आप सभी कैटलोग में कम से कम तीन से चार प्रोड़क्ट्स के साथ साथ पाँच से साथ हाई क्वालिटी वाले कैटलोग अपलोड करें. Make sure कि आपके पास हर समय सभी प्रोड़क्ट्स के लिए परियाप्त इन्वेंट्री है. How to sell इन मीशो के बारे में अधिक जानने के लिए यह विडियो देखें. मीशो पर ओडर्स प्रोसेस करना वाकई आसान है यह इस प्रकार किया जाता है. एक, आप अपने मीशो सप्लायर पैनल पर पेंडिंग टाप के तहट ओडर वाले सेक्षिन में सभी नए ओडर देख सकते हैं. दो, अक्सेप्ट ओडर पर क्लिक करें और प्रोड़क्ट्स की पाकिंग शुरू करें. तीन, अब बस शिपिंग लेबल डाउन्डोड करें और इसे पैकेज पर पोस्ट करें. आपका ओडर अब शिप करने के लिए तयार है. चार, पिक अप करने के लिए एक दिन के अंदर आएंगे और आपके प्रोड़क्ट को कस्टमर तक सुरक्षित रूप से पहुचाएंगे. पाँच, COD या ओनलाइन मोड के माध्यम से कलेक्ट की गई पेविंट सीधे आपके बैंक अकाउंट में जमा कर दी जाएगी. अब सभी स्टेप के बारे में एक एक करके ज्यादा डीटेल से जानते हैं. पेंदिंग टाब आपके सभी नए ओडर, ओडर वाले सेक्षिन के पेंडिंग टाब में दिखाये जाते हैं. यहां आप ओडर के बारे में डीटेल्स, एक्सपेक्टेड डिस्पाच टाइम और एक बटन देख सकते हैं, जो आपको ओडर को एक्सेप्ट करने की अनुमती देगा. यदि आपके पास सौट करने के लिए बहुत सारे ओडर हैं, तो आप अपनी पसंद के अनुसार ओडर को सौट करने के लिए दिये गए फिल्टर का भी यूज कर सकते हैं. एक्जाम्पल के लिए आप उन सभी orders को देखने के लिए breached की जाच कर सकते हैं जिनकी expected dispatch date पहले ही खत्म हो चुकी है या आप यह देखने के लिए breached सून देख सकते हैं कि कौन से order जल्द से जल्द सेंड करने हैं Make Sure की order details में customer expected dispatch date के आगे दी गई date से पहले ही order को भेजना है इसको service legal agreement SLA में भी mention किया गया है जिसे आपने मीशो supplier के साथ register करते समय सुईकार किया है यदि customer SLA breached order return करता है तो आप से उसके लिए reverse shipping fee लिया जाएगा आप यहां क्लिक करके in stock products की product details में सभी product के लिए reverse shipping charge की checking कर सकती है मीशो उस order के लिए expected dispatch date से दूसरे दिन automatically order cancel कर देता है जिससे की आपको extra charge न देनी पड़े अब आपको order तयार करने के बाद उसे pack करवाना है यदि customer द्वारा प्राप्त product मीशो पर mention catalog के जैसा नहीं है तो उस catalog को supplier account से deactivate कर दिया जाएगा और यदि आपके 60% से अधिक catalog deactivate हैं या customer से 3.5 से कम rating प्राप्त करते हैं तो आपका account deactivate कर दिया जाएगा इसलिए make sure कि आप अपने customer को सही product pack और ship करते हैं Ready to ship सब ही order के लिए एक label बटन होता है इस बटन पर क्लिक करने से shipping label और चालान डाउनलोड हो जाएगा जिसे tracking और देशों के लिए package पर चिपकाना होता है यदि आप सुबह 11 बजे से पहले label डाउनलोड करते हैं तो pick up उसी दिन के लिए schedule किया जाएगा नहीं तो pick up अगले दिन के लिए schedule किया जाएगा जैसे ही आप label डाउनलोड करेंगे आपके order को लेने के लिए assign की गई delivery सेवा का नाम आपके order details में दिखाया जाएगा एक बार डाउनलोड हो जाने के बाद label को print करें और फिर इसे package पर post करने के लिए आगे बढ़ें जब आप label चिपका रही हों तो बस customer चालान को अंदर fold करें और tracking bar code को label के shipping address को इस तरह छोड़ दें कि वो उपर दिखाई दें make sure कि सभी package पर सही shipping label लगा हुआ है आप label के mismatch होने से बचने के लिए उन्हें एक एक करके download करना और pack करना भी choose कर सकते हैं यदि आपके product का label आपके product से mail नहीं खाता है तो customer product वापस कर देगा और आपको product return होने की वजह से reverse shipping charge देनी पड़ेगी इसके अलावा आपका catalog जिसके लिए product mismatch पाया जाता है आपके खाते से delete कर दिया जाएगा याद रखीं सीधे customer से संपर्क करना सक्त मना है नहीं तो 5000 रुपे की charge लगाई जा सकती है यदि आपको label download करते समय error का सामना करना पड़ता है या pick up agent समय पर नहीं आता है तो आप support panel पर ticket बना सकते हैं आप order and delivery पर click करके और फिर label is not getting generated for my order पर click करके ऐसा कर सकते हैं एक बार ये सब हो जाने के बाद अपने ready to ship टाप पर जाए और order manifest डाउनलोड करने के लिए यहाँ check box पर click करें हम आपको manifest की दो copy को print करने की सलाह देते हैं और pick up के समय delivery partner द्वारा उसे sign करवाने के लिए process करते हैं एक copy उसे दे और दूसरी को अपने पास रखी एक sign order manifest order pick up का proof है यह आपके अपने record रखने के साथ साथ new order update को दिखाने में और देरी के मामले में dispute को सुलजाने के लिए काम आएगा जब shipping partner shipping के लिए आपके product को scan करता है और pick करता है तो आपका order automatically ship किये गए tab पर चला जाएगा यदि ऐसा नहीं होता है तो हम आपसे request करते हैं कि pick up होने के बाद 4 से 5 घंटे तक इंतजार करें आप supplier panel को refresh और recheck कर सकते हैं यदि status नहीं बदलता है तो आप admin panel पर सहायता tab पर जा सकते हैं order and delivery पर जाएं और फिर my order is packed up but still in ready to ship tab पर क्लिक करें फिर आप वहाँ एक ticket generate कर सकते हैं और हमारी help ले सकते हैं हम आपको सलाह देते हैं कि आप केवल हमारी shipping सेवाओं का यूज करके ही order को भेजें यदि आप किसी और shipping सेवाओं का उपयोग करते हुए पाए जाते हैं तो आपका account first strike पर 15 दिनों के लिए suspend कर दिया जाएगा second strike के परिणाम स्वरूप 30 दिन के लिए suspend कर दिया जाएगा और third strike के परिणाम स्वरूप permanent suspend लगा दिया जाएगा Shipped आपके अभी के order जो वर्तमान में transit में हैं या ship कर दिये गए हैं यहां दिखाई देंगे आपके product के लिए collect की गई payment order delivery के साथवे दिन पर सीधे आपके account में पहुँचा दी जाएगी आप अपने supplier admin panel में payment वाले section में अपनी payment संबंधी सभी update देख सकते हैं यदि आपको लगता है कि delivery, return या payment जमा करने में सामान इसे ज्यादा समय लग रहा है तो हम इनसे संबंधित issue और details के लिए support tab पर एक ticket बनाने की request करते हैं और हम आपकी problems को जल्द से जल्द solve करेंगे प्रोडक्ट डिलिवर करते समय shipping partner customer तक पहुँचने के लिए maximum 3 बार कोशिश करता है यदि customer product को receive नहीं कर पाता है तो product आपको return कर दिया जाएगा आप अपने सभी RTO order, return या RTO tab में देख सकते हैं यदि आपने expected dispatch date के अंदर order भेज दिया है तो RTO के मामले में 200 कोई reverse shipping charge नहीं लेगा लेकिन यदि आपने expected dispatch date के बाद product को भीजा है तो RTO के मामले में आपसे reverse shipping charge लिया जाएगा Cancel Customer या आपके द्वारा cancel किये गए order यहां दिखाई देंगे आप order cancel बटन पर क्लिक करके किसी भी order को cancel कर सकती है Returns यदि कोई customer आपके product से satisfy नहीं है तो वह order प्राप्त करने के 7 दिनों के अंदर product को return कर सकता है Return के case में shipping charge अपलाए होते हैं आप अपने product details में return shipping charge की जाच कर सकते हैं यदि customer आपको कोई faulty या wrong product return करता है तो आप admin panel में support tab का use करके return प्राप्त करने के लिए 10 दिनों के अंदर हमें इसके बारे में एक ticket बना कर दे सकते हैं हमें order ID, reverse AWB number और लोटाए गए product की images और विडियो भेजें और यदि आपकी request valid साबित होती है तो हम इस case को देखेंगे और आपका amount return कर देंगे याद रखें, अपने सभी return किये गए products के लिए हमेशा एक unpacking विडियो लें यदि आप faulty return के case में एक unpacking विडियो बनाने में असमर्थ हैं तो हम आपकी request को process करने में सक्षम नहीं होंगे on hold कभी कभी जब unexpected reasons से shipping partner द्वारा customer का पता serviceable नहीं होता है तो आपका order इस tab के अंदर दिखाई देगा इस tab में दिखने वाले सभी order सिर्फ तभी दिखाई जाते हैं जब customer को देर से delivery के बारे में inform किया जाता है और उसी के लिए उसकी सहमती share की जाती है जैसे ही buyers का क्षेतर serviceable हो जाता है order automatically pending tab पर चले जाते हैं जब तक order on hold tab के अंदर है तब तक supplier से late dispatch के लिए कोई charge नहीं चाहे इसमें कितना भी समय लगे यदि आप से अभी भी charge amount वसूल तो हम आप से support tab पर एक ticket बनाने की request करते हैं payment and penalty पर जाएं और फिर I have an issue with a penalty for an order पर क्लिक करें तो यह सब मीशो पर packaging और processing order के बारे में था किसी भी unhelp या query के लिए आप हम से connect कर सकते हैं और हम मीशो पर आपकी journey को सफल बनाने में आपकी help करने के लिए यहां मौजूद रहेंगे अगर आपको यह video मददगार लगा हो तो हिट करें subscribe बटन पर हमारे YouTube चानल पे